एक से बारा तक जितने भी पद रिक्थ हैं सारे रिक्थ पदों पे संसोधित परिणाम जारी किया जाए जो गलतिया हुई है उनको सुधारते वे फिर से सप्लिमेंटरी रियल जो योगे बच्चे हैं उनको जारी किया जल से जल नमस्कार आप देखरें न्यूज फोर्नेशन में हूँ आपके साथ हं तुम योग अभी हर्ती सिचक संग के जो लोग हैं आज प्रेसवारता किये थे इनकी मांगे सरकार से लगतार ये मांग कर रहे हैं क्या है आपकी मांग सर दखिए हमारी मांग है कि बीपीएसी का जो एक जाम हुआ उसमें अभी तेईस अजार से ज्यादा पद रिक्थ है तो कक्षा एक से बारा तक जितने भी पद रिक्थ हैं सारे रिक्थ पदों पे संसोधित परिणाम जारी क्या जार पहला मांग दूसरा मांग में लेकरके इसकुल में पढ़ा रहे हैं तो हम सरकारश्य का बेरति हैं सब को बाहर क किया जाए और जितने भी अभी रिक्थ बच रहे हैं सारे रिक्थ पदों पे रिवाइज मैरी लिस्ट जरी किया जाए दुसरा मांग हो गया हमारा यह देखिए बीपी आसी का होना चाहिए और एस टीटी आप उतीर्न होना चाहिए लेकिन क्या हुआ कि एस टीटी का अपका एस टीटी कंप्लीट होना चाहिए लेकिन जीन लोगों का एस्टीटी नहीं था वैसे लड़केभी ब्यब्पर क्रविसे को पहले ही उसको अभियर्थी को चीनित कर देना चाहिए ठाहब लेकिन उन्हों नेचीनित नहीं किया जिसका नतिजह हुआ जिन पास एस्टी नहीं था ओ बैठ गए परिख्या दे दिये और बाद में डोकुमेंट्स डोकुमेंट्स सुधार के लिए बीपीएसी ने अपना पोटल खोला तब तक एस्टीटी 23 का रिजल्ट आ गया था और वैसे अभियर्थी ने बीपीएसी का पोटल पे एस्टीटी अब दूसरा अब यह कह रहा है कि आपके पास एस्टीटी उतिर्ण होना चाहिए तो बीपीएसी के एक्जाम से पहले एस्टीटी हुआ था 2019 में अब हम आते हैं यह एस्टीटी का जो बीएसीवी का जो विग्यप्ति था उस विग्यप्ति प्याते हैं तो यह विग्यप्ति कह रहा है कि 50% नंबर के साथ में आपका डिग्री पूरा होना चाहिए और एस्टीटी 2019 का फर्म अपलाई हुआ 24 दिसंबर 2019 तक यानि कि 24 दिसंबर 2019 तक अपका सैथ्षनिक योगता पूरा होना चाहिए लेकिन जिन लोगों का पास सैथ्षनिक योगता पूरा नहीं था वैसे लड़कों ने एस्टीटी के एक्जाम में बैठ गये और 19 के बाद और 2023 के पहले य आगे क्या करेंगे सरकार नहीं आगे पहले तो हम सिख्षा विभाग मानिये अतुल प्रसाजी से हां जोड कर प्रातना करते हैं कि जो गलतिया हुई है उनको सुधारते हुए फिर से सप्लिमेंटरी रियल जो योग बच्चे हैं उनको जारी किया जल से जल अगर ऐसा सरका सिख्षा विभाग को और मानिय अतुल प्रसाजी को आपस में बात करें जो गलतिया हुई है उनको हटाते हुए और जो योग अभ्यारती है उनका जल्द से जल्द मेरिट लिश्ट में नाम फिर से जारी करें अगर ऐसा नहीं होता है तो अगले साल के प्रथम सब्ता से हम करें आगरें जिस तरह महात्मा गांधी जी ने हमारे देश को अजादि दिलाई थी नयाय के लिए लड़े थे उसी तरह हम लोग भी अपने नयाय के लिए सब सत्यागरह शुरू करेंगे तो आपने सुना क्या कुछ कर रहा था भरती आप बने रहें निजन कर